बड़ी खबर आपको बता दें, जहाँ आज रिया चक्रवर्ती से ED एक बार फिर से पूछताछ करेगी। दरअसल रिया के पिता और भाई से भी आज पूछताछ होगी। तो रिया से फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस पर पूछताछ होगी। सुशांत की कंपनियों के बारे में भी रिया से काफी सवाल किए जाएँगे। बता दें कि शुक्रवार को भी ED ने रिया से पूछताछ की थी तकरीबन 9 घंटे तक और रिया के भाई से कल 18 घंटे पूछताछ होगी। तो पूजा दुबे हमारे साथ हमारे सहयोगी सीधे जुड़ चुकी हैं, उनका रुख कर लेते हैं। पूजा, अब पहले शुक्रवार को भी पूछताछ रिया चक्रवर्ती से हुई, उनके भाई से भी हुई है और अब आज रिया, उनके भाई और उनके पिता तीनों ही जिनसे पूछताछ होगी, यानी कि जो ट्रांजैक्शंस को लेकर बातें सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं अपने रिलेटिव्स, अपने परिवार में वो तमाम पैसे जो ट्रांसफर किए गए हैं उनको लेकर आमने सामने सवाल होंगे।
जी बिल्कुल ऋतु, आपको बता दें कि आज का दिन भी बेहद खास है। जब से ये पूरा सुशांत सुसाइड का मामला सीबीआई तक पहुंचा है, लगातार सीबीआई और ED काफी ज्यादा अलर्ट है और लगातार पूछताछ की जा रही है और ऐसे में रिया चक्रवर्ती का बचना बेहद ही ज्यादा मुश्किल हो गया है। शुक्रवार को रिया से करीब साढ़े आठ घंटे तक पूछताछ हुई, उसके बाद उसके भाई से अठारह घंटे तक पूछताछ हो गई और ऐसे में आज सोमवार है और सोमवार के दिन को दिन में रिया को एक बार फिर से पेश होना था, तो आज रिया की पेशी सुबह दस बजे होनी है। ED दफ्तर रिया दस बजे पहुंचेगी और पूरे सुशांत केस में यदि नजर डालें कुछ अहम किरदारों पर तो Sushant and fam Rhea and family यानी कि पूरे रिया के परिवार के उनके भाई, उनके पिता, उनकी माता पर कई आरोप लगे हैं। तो आज रिया के साथ साथ उनके भाई, उनके पिता से भी ED दफ्तर में पूछताछ की जाएगी। वहीं सिद्धार्थ पिठानी एक अहम किरदार है, एक अहम नाम है जो पूरे सुशांत केस के मामले में इर्द गिर्द घूम रहा है। सिद्धार्थ पिठानी वही वो शख्स है जिन्होंने सबसे पहले सुशांत का शव पंखे से लटका हुआ देखा था। सिद्धार्थ पिठानी वही शख्स है जो सिद्धार्थ के बहुत करीब रहे हैं, सिद्धार्थ का फ्लैटमेट सिद्धार्थ पिठानी रहे हैं। काफी वक्त तक सिद्धार्थ और, आ, सिद्धार्थ और सुशांत जो है वो साथ में रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि सिद्धार्थ सुशांत की मौत के बाद गायब हो गए थे, तो कहीं ना कहीं उनका गायब होना भी कई सवाल खड़े कर रहा है। तो ऐसे में आज ED दफ्तर में पूछताछ होगी और इस पूरे पूछताछ में जो अहम चीज है वो पूरा खेल जो है वो पैसों का है, क्योंकि रिया के परिवार की तरफ से पैसों का आरोप लगाया गया है कि रिया ने सुशांत के पैसों से अय्याशी की, पैसे उड़ाए, अपने पार्लर पे खर्च किया, अपने भाई, भाई को पैसे दिए, इधर उधर जो खर्चों की बात आ रही है उसमें से आज अहम पूछताछ होनी है, क्योंकि रिया की यदि पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो एक बहुत ज्यादा सक्सेसफुल एक्ट्रेस नहीं रही है, उनकी अर्निंग भी इतनी ज्यादा नहीं रही है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। और यही कहा जा रहा है पूजा कि सक्सेसफुल करियर ना होने के बावजूद प्रॉपर्टी जिस तरह से उनके पास है उस पर सवाल उठ रहे हैं। धन्यवाद आपका पूजा हमारे साथ जुड़ने के लिए।